नमस्कार साथियों, मैं मनीष भारती sanskriti PCS प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत करता हूं। साथियों, जैसा कि आप जानते हैं, बिहार प्रारंभिक परीक्षा को ध्यान में रखते हुए हम लोग पिछले एक वर्ष के current affairs का रिवीजन कर रहे हैं। आज लेक्चर नंबर 96 पर हम बात करेंगे और आज का जो टॉपिक हमारा है वह प्रमुख योजनाएं आधारित प्रश्न होगा आपके लिए, है ना। जो सारे योजनाएं हैं, चूंकि ये इंपॉर्टेंट है, इससे एक दो प्रश्न आता है तो इसको ध्यान से देखते चलिएगा, चूंकि ये आपके लिए ज़रूरी हो जाएगा। अब देखिए, सबसे पहले एक प्रश्न जो मैं प्रत्येक दिन दिया करता हूं, जरा इस पर ध्यान देते हैं क्योंकि यह आपके लिए आवश्यक होगा। अटल पेंशन योजना किस वर्ष शुरू हुई थी? पहले भी पूछा जा चुका है और दूसरी बात बता दूं, ये अभी भी इंपॉर्टेंट है, तो इसको अच्छे से तैयार कर लेना है आपको और इसका जवाब कमेंट बॉक्स में लिख करके मुझे बताइएगा। अब चलते हैं पहले टॉपिक पर, है ना, पहले प्रश्न के साथ कि क्या है। मिशन दक्ष के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन सही है, सही है, ये आपको यहाँ पर देखना है। अब देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, सबसे पहले हम स्टेटमेंट देखेंगे, उसके बाद विकल्प के आधार पर चलेंगे। मिशन दक्ष का पूरा नाम है ज्ञान और कौशल के लिए गतिशील दृष्टिकोण। दूसरा है, इस योजना का उद्देश्य राज्य में कक्षा तीन से आठ के कमजोर छात्रों को विशेष रूप से हिंदी, गणित और अंग्रेजी की कक्षाएं प्रदान करना है। तीन विषय को लेकर के चर्चा किया गया है, यह ध्यान रखिएगा। हो सकता है इसमें साइंस भी ऐड कर दे, है ना, तो आपको ये ध्यान रखना पड़ेगा। जब भी हम योजना पर आधारित कुछ प्रश्न सॉल्व करते हैं तो एक एक बिंदु का ध्यान रखते हैं, क्योंकि गलती वहीं कराए जाने की संभावना रहता है। अब यहाँ पर देखिए, सबसे पहले क्या लिखा हुआ है, मिशन दक्ष का पूरा नाम है। तो आप जैसा पढ़े भी होंगे कि मिशन दक्ष का शॉर्ट फॉर्म इसे कहा गया, इसका पूरा नाम यही है, ज्ञान और कौशल के लिए गतिशील दृष्टिकोण। यानी कि पहला स्टेटमेंट जो है वह सही हो गया। अब दूसरी स्टेटमेंट की बात करते हैं। दूसरा स्टेटमेंट क्या कहता है, सबसे पहले दो तीन बातें कहता है कि कक्षा को लेकर के, तो कक्षा तीन से आठ तक की बातें की गई है एक चीज, तो यह इस योजना में शामिल है, तो ये सही हो गया। कमजोर छात्र के लिए और विशेष रूप से तीन सब्जेक्ट, एक तो क्या है कि गणित की उसे समझ हो और दूसरी बात भाषा की समझ हो जाए, है ना। दो चीजों की अगर समझ है तो आगे चलकर बाकी सब्जेक्ट उसमें ऐड किया जा सकता है। आप कहेंगे साइंस को लेकर के, जैसे फिजिक्स को लेकर के, तो फिजिक्स के लिए कहते हैं mathematics is the language of physics. अगर मैथ की समझ है तो आगे चल के फिजिक्स वो समझ जाएगा, है ना। आप अपने व्यवहारिक जीवन में भी इसे देखे होंगे। तो क्या ये तीन ही भाषाएं इसमें शामिल किया गया है? तो ये सही बात है। कक्षा तीन से आठ के जो कमजोर छात्र होंगे और विशेष रूप से ये तीन विषय पर जोर देना है, ठीक है। विशेष रूप से शब्द इसमें इस्तेमाल किया गया है। तो ऐसा होगा कि मान लीजिए कोई कमजोर छात्र है, किसी और सब्जेक्ट पर बात करना चाहता है, तो टीचर नाराज हो जाएंगे कि नहीं भाई इस योजना के तहत इतनी ही बातें करनी है, ऐसा तो नहीं है, किया जा सकता है ना। तो ये ध्यान रखना है, मुख्य रूप से बातें की गई है। दोनों स्टेटमेंट सही हो गए, यानी कि जो आपका सी विकल्प है, एक और दो दोनों ये सही होगा, आपको सी के साथ जाना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ जाए। मुख्यमंत्री अल्पसंख्यक उद्यमी योजना के अंतर्गत कितना लोन जो है वह दिया जाता है?
चार विकल्प यहाँ पर आपको दिया गया है। देखिए, यह जो है बिहार सरकार का एक महत्वाकांक्षी योजना है, इसलिए इस पर प्रश्न आ सकता है। मुख्यमंत्री अल्पसंख्यक उद्यमी योजना के अंतर्गत कहा गया है कि 10 लाख तक का लोन दिया जाएगा। अब ध्यान देखिए, दोनों तीनों बातों पर गौर कीजिए, अभी जो जो बोलूंगा। एक तो है कि मुख्यमंत्री अल्पसंख्यक उद्यमी योजना है ना, जो स्टार्टअप करना चाहते हैं, अपना व्यवसाय करना चाहते हैं उनके लिए, और खास करके यह योजना जो है वह माइनॉरिटी के लिए है, है ना, समाज में जो अल्पसंख्यक वर्ग है उनके लिए ये इसका लाभ मिलेगा। तो 10 लाख की राशि है, तो देखिए एक जो ए विकल्प है इसके साथ आपको जाना होगा। आगे बढ़ जाए, तीसरा क्या है, मुख्यमंत्री स्वयं सहायता भत्ता योजना के अंतर्गत कितने रुपये दिए जाते हैं, इंपॉर्टेंट है ना, इसको लेकर के काफी चर्चा रहा है और बिहार में बहुत ज्यादा यह योजना लोकप्रिय भी रहा है, इसलिए आपको ये ध्यान रखना चाहिए। मुख्यमंत्री स्वयं सहायता भत्ता योजना, अब देखिए इस योजना के तहत कुछ बातें पर ध्यान देना है कि 20 से 25 वर्ष के बेरोजगार है ना, ऐसे युवा जो कि 20 से 25 वर्ष के एज ग्रुप में है और क्या है, अनएम्प्लॉयमेंट से अभी भी गुजर रहे हैं, यानी कि बेरोजगार है, है ना। तो अगर वो नौकरी की तलाश कर रहे हैं तो मान के चलते हैं कि एक दो साल लग जाएगा, है ना, क्योंकि मार्केट में जॉब बहुत है नहीं, तो दो वर्ष के लिए उनके लिए क्या है कि सरकार ने तय किया कि प्रति माह हम आपको कुछ पैसे देंगे। अब इस पैसे को क्या कहा जाएगा, आर्थिक सहायता। तो इसी तरह से ध्यान रखना है, शब्द को ध्यान रखिएगा, इसको आर्थिक सहायता लिखा जाएगा, है ना, क्या लिखा जाएगा, आर्थिक सहायता। तो आर्थिक सहायता कितना किया जाएगा, तो यह कहा गया कि यह आपको एक हजार रुपया जो है पर मंथ दिया जाएगा। मामला समझ में आ गया? तो ये चीजें हैं। अब इतनी बातें आपको इस योजना के संदर्भ में ध्यान रखना है और विकल्प एक हजार है तो बी के साथ चलना है, ठीक है। आगे बढ़ जाएं, चौथे पर चलते हैं। निम्नलिखित पर विचार कीजिए, उपर्युक्त में कितनी योजना बिहार सरकार द्वारा शुरू की गई है, ये आपसे पूछा गया है। यहाँ पर जैसे कि आप जानते हैं बहुत पॉपुलर है भी, जैसे कि हर घर नल का जल योजना, गंगा उदय योजना, बालिका स्नातक प्रोत्साहन योजना। यहाँ पर जो है तीन योजना की बातें की गई। जरा विकल्प पर गौर कीजिएगा कि विकल्प क्या कहा जाता है। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है केवल एक, केवल दो, केवल तीन, इनमें से कोई नहीं। तो ये जो विकल्प होता है ना, केवल एक, केवल दो जैसे विकल्प, इस पर थोड़ा ध्यान देना पड़ेगा। ये ये नहीं पूछा गया कि कौन सा योजना सही है, दो नंबर का या तीन नंबर का, ऐसा नहीं है। विकल्प को फिर से देखिए, ओनली वन ऐसे करके दिया है, टू ऐसे वन, है ना। तो देखा जाएगा कि कितने टोटल में गिनती के आधार पर। तो यहाँ पर देखेंगे तो हर घर नल का योजना जो है बहुत फेमस योजना है बिहार का।
और इसके अलावा गंगा, आप जानते हैं गंगा नदी जो है बक्सर से एंट्री कर जाती है बिहार में और भागलपुर के पास जो है निकलती है कटिहार के पास। तो गंगा नदी के लिए ये योजना है। और बालिका स्नातक प्रोत्साहन योजना जो है यह भी बिहार सरकार ने लड़कियां आगे बढ़ सके, पढ़ाई कर सके, स्नातक की पढ़ाई कर सकें, चूंकि स्कूल के बाद देखा जा रहा है कि बच्चियों का विवाह हो जाता है बिहार में, जो नीति आयोग का डेटा आया है उसमें ये देखा गया है। तो सरकार ने कहा कि जो अंदर ग्रेजुएट होगा, स्नातक की पढ़ाई अगर बच्चियां करती है तो उसके लिए प्रोत्साहन के लिए हम काम करेंगे। तो यहाँ पर ये तीन योजनाएं बिहार सरकार के महत्वाकांक्षी योजना है। तो तीनों के तीनों बिहार सरकार का ही है, इसीलिए सी के साथ आपको जाना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि इनमें से कोई नहीं है। यहाँ होता है इनमें से सभी, तब उस पर विचार कर लेते, लेकिन ऐसा नहीं है। निम्नलिखित में से किससे आओ बिहार योजना संबंधित है? अब यहाँ पर देखिए चार विकल्प दिया गया है ना, आओ बिहार को लेकर के। देखिए अब इस योजना के संदर्भ में बातें समझिए। बिहार एक ऐसा राज्य है जो कि कृषि प्रधान राज्य है, बाढ़ की समस्या से ग्रसित रहा है उत्तर बिहार, दक्षिण बिहार सूखा से ग्रसित रहा है। इस स्थिति में देखेंगे दूसरा वहाँ के चीफ मिनिस्टर जो मुख्यमंत्री हैं नीतीश कुमार जी, वो लगातार कहते भी रहते हैं कि लैंड लॉक स्टेट है। तो इसकी वजह से क्या होगा, इंडस्ट्री वहां नहीं जाएगा, इन्वेस्टमेंट कम हो रहा है, ऐसा देखा गया है। नब्बे के दशक के बाद जहां बाकी राज्य जो रहे हैं भारत के वो तेजी से आगे बढ़े और बिहार जैसा राज्य जो है वहाँ इन्वेस्टमेंट नहीं हो पाया। इसकी परेशानी क्या रहा, पलायन हुआ। तो ये सारी समस्याएं रहा। तो इसी तरह से इंडस्ट्री को, तकनीक को अपनी तरफ आकर्षित करने के लिए बिहार सरकार विभिन्न तरह की योजनाओं पर काम कर रही है। तो किस तरह से नई औद्योगिकी इकाई की स्थापना की जा सके, तकनीक को बिहार की तरफ खींचा जा सके, इन सब काम के लिए यह आओ बिहार योजना है। और यहाँ पर जो चार विकल्प दिख रहा है तो ए के साथ आप देखिए नई औद्योगिक इकाई की स्थापना है ना, इसमें तकनीक भी अगर लिखा हो तो चलेगा, क्योंकि बात देखिए तो इसका उद्देश्य ये इससे संबंधित है, ये ध्यान रखिएगा। क्योंकि इस तरह से चूंकि अब अब क्या होता है ना कि स्टेटमेंट जैसे क्वेश्चन रहते हैं, तो जो मैं बातें बताता चलता हूँ उस पर भी गौर कीजिएगा। वो स्टेटमेंट अगर आता है तो यही फैक्ट रहेगा आपके साथ, ठीक है। जितना दस योजना करा दूंगा इससे बाहर नहीं आएगा, एक दो बाहर आ जाए तो आप पढ़ लीजिएगा, लेकिन इतना में से पूछा जा सकता है। निम्नलिखित में से किस मंत्रालय द्वारा मिष्टी योजना शुरू की गई थी, इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इसको फाइव स्टार लगा लीजिए। मिष्टी योजना, ये चार विकल्प आपके सामने दिख रहा है। देखिए मिष्टी योजना जो है ना वह पर्यावरण वन एवं जलवायु मंत्रालय, परिवर्तन मंत्रालय, ये डी विकल्प में लिखा हुआ है, इस डी विकल्प के साथ आपको जाना है। ज्यादा इसमें आपसे कुछ नहीं पूछेगा। प्रेरणा कार्यक्रम के अंतर्गत किस कक्षा के छात्रों को प्रेरणादायक शिक्षा दी जाएगी? यहाँ पर पूछा गया है किस कक्षा कि पाँच से आठ के बच्चों को या क्लास सिक्स से नाइन तक के बच्चों को क्या ऐसे दिया जाएगा शिक्षा। तो आपसे क्लास का पूछा गया है ग्रुप। तो यहाँ पर देखिए जो ये नौ से बारह के बच्चे हैं ना, क्लास नाइन से क्लास ट्वेल्व तक के, तो इनको प्रेरणादायक शिक्षा देने की बातें की गई है ताकि ये मोटिवेट हो सके। और इस एज ग्रुप में होता है ना, वो ख्वाब बुनने वाले ग्रुप होते हैं। जब आप भी क्लास नाइन से ट्वेल्व तक रहे होंगे टीचर भी आपसे स्कूल में लगातार पूछते होंगे कि बड़े होकर के क्या बनना चाहते हो। तो यहाँ जो है ना ड्रीम पालने वाला एज है कि मैं ये बनना चाहता हूँ, मैं इस तरफ आगे बढ़ना चाहता हूँ, है ना। ट्वेल्व के बाद बच्चे डिसाइड भी करने लग जाते हैं कि मेरे को साइंस पढ़ना है, कॉमर्स पढ़ना है, आर्ट्स पढ़ना है। तो इस तरह की चीज़ें हैं। तो इसके लिए ये काम किया गया है क्लास नाइन टू ट्वेल्व, ठीक है। आगे बढ़ जाए। रामलला दर्शन योजना निम्नलिखित में से किस राज्य द्वारा शुरू किया गया है? चार राज्य का यहाँ पर आपको विकल्प दिया गया है। एक बात ध्यान दीजिएगा, बिहार विकल्प में है, है ना, और भावुक नहीं हो जाना है, बहुत लॉजिकली सोचना है कि कोई चीज़ है तो वाकई मेरे स्टेट से संबंधित है या हम जहाँ का एग्जाम देने जा रहे हैं उससे संबंधित है, तभी उस प्रश्न के साथ जाना है। पहले बता दूं कि बिहार जो विकल्प है आपको लुभाने के लिए दिया गया है, यह गलत है, यह जवाब सही नहीं है, ठीक है। आगे विचार कीजिए, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, छत्तीसगढ़, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर जो रामलला दर्शन योजना आप जानते हैं, अयोध्या में प्राण प्रतिष्ठा हुआ रामलला के, बालक राम के मूर्ति का, तो इसको लेकर के विभिन्न राज्यों ने आ, अपने तरफ से लोगों को ले गए, विभिन्न सांसद ले गए ट्रेन बुक करके वहाँ दर्शन कराने के लिए। तो छत्तीसगढ़ सरकार ने भी इसको लेकर के कुछ काम शुरू किया और उसी के तहत रामलला दर्शन योजना लाया गया, ठीक है, कि लोगों को वहाँ ले जा करके जो बालक राम हैं जिनका प्राण प्रतिष्ठा हुआ है अयोध्या के नवनिर्मित मंदिर में, वह दर्शन कराया जा सके। मामला समझ में आ गया। चलिए, गवाह सुरक्षा योजना बेहद जरूरी है, फाइव स्टार लगा दीजिए इसको, है ना। प्रशासनिक सुधार से, पुलिस सुधार से और अदालतों में जो केस का भंडार लगता जा रहा है ना, आपने सनी देओल की मूवी देखी होगी तारीख पे तारीख, तो उन सब चीज़ों को तोड़ने का एक तरीका ये हो सकता है। क्या है गवाह सुरक्षा योजना? निम्नलिखित में से किस राज्य द्वारा शुरू की गई है? चार है विकल्प, फिर से इसमें बिहार दिख रहा है आपको, है ना, भावुक नहीं होना है, बिहार इसका जवाब नहीं है, पहले ध्यान रख लीजिएगा। पुराने फिल्मों में देखा होगा आपने, पुराने फिल्मों में क्या होता था कि जज साहब कोर्ट में इंतजार करते रहते थे और होता था कि अब गवाह आएगा तो जो उस समय गुंडा या विलेन जिसको कहेंगे, फिर उसको उस पर कार्रवाई की जाएगी। लेकिन गवाह को रास्ते में ही मार दिया जाता था, किडनैप कर लिया जाता था। इसलिए शब्द पे ध्यान दीजिए, गवाह सुरक्षा योजना, है ना, यह असम राज्य द्वारा शुरू किया गया है। तो यहाँ पर सी विकल्प के साथ चलना पड़ेगा। हेमंत विश्व शर्मा उनके द्वारा शुरुआत किया गया है। सवेरा योजना किस राज्य की पुलिस द्वारा शुरू की गई? एक बात तो मैं जो आपको बताता हूँ वो इस प्रश्न में ही लिख दिया गया है। क्या है, मैं आपको बताता कि सवेरा योजना ऐसा होता है कि क्यों शुरू किया गया है, किस राज्य के द्वारा शुरू किया गया है, तो मैं आपको एक चीज बताता कि यह पुलिस के द्वारा है, पुलिस के लिए, रिफॉर्म के लिए है। लेकिन देखिए यहाँ पर ऑलरेडी प्रश्न में है, तो एक चीज तो आपको ऐसे ही पता चल गया। अब देखिए इसमें भी बिहार पुलिस है, फिर से कहूंगा भावुक नहीं होना है, जानबूझ करके ऐसे चीजें दिया हूँ कि बिहार के आसपास के जो राज्य है ना, उनकी योजनाओं पर भी ध्यान दीजिएगा। जब आप पीवाईक्यू को देखेंगे तो आप ये पाएंगे कि सारे स्कीम जो है वह बिहार से ही नहीं आ रहा है या फिर केंद्र सरकार की स्कीम ही नहीं आ रही है, आसपास के राज्यों से भी पूछा जा रहा है, चाहे वो छत्तीसगढ़ हो जाए, उड़ीसा हो जाए, बंगाल हो जाए, उत्तर प्रदेश हो जाए, यहाँ से पूछे जा सकते हैं। इसीलिए इस तरह के प्रश्न डाले गए हैं और उसमें हमेशा एक विकल्प आपको बिहार पुलिस या बिहार सरकार से संबंधित कोई भी चीज़ दिया जाएगा। इसमें बिहार पुलिस की बात है तो बिहार पुलिस दे दिया गया, लेकिन यह सही नहीं है। अब इस योजना की शुरुआत जो है ना, बिहार का पड़ोसी राज्य जो है उत्तर प्रदेश, वह उत्तर प्रदेश पुलिस के द्वारा किया गया है। किसका? सवेरा योजना। ध्यान रहेगा ये चीजें, ठीक है। और इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में लिख के देना है। तो कुल मिला के देखिए, अब तो आप लोगों ने एडमिट कार्ड भी डाउनलोड कर लिया होगा। बहुत सारे बच्चों का ये था कि एडमिट कार्ड पे जो लोग बाहर से थे, मैं देख रहा था कि मेरे फेसबुक वगैरह पर भी बहुत सारे आप लोग लिखे थे। मैं पिछले दो तीन दिन में कुछ अलग वजहों से थोड़ा व्यस्त था तो लेक्चर भी नहीं ले पाया और आपसे संवाद हो नहीं पाया। मैं देखा कि बहुत सारे लोगों का मैसेज था, कमेंट में भी था। उसमें क्या है कि अभी डिस्ट्रिक्ट दिया होगा आपको, है ना, ये नहीं बताया होगा कि डिस्ट्रिक्ट में किस लोकेशन पर, किस विद्यालय में या कहाँ पर आपका सेंटर होगा। मेरे ख्याल से कल आ जाएगा शायद, वो दस तारीख को आपको ये शायद चीज़ें पता चल जाए, क्योंकि वो रखा गया है कि थोड़ी पारदर्शिता बनी रहे इन चीज़ों के लिए, तो आपको पता चल जाएगा। ठीक है, ट्रेन का टिकट वगैरह आपने करा लिया होगा, सही से लोकेशन वगैरह के संबंध में जान लीजिए, क्योंकि दूर दराज सेंटर फेंके जाएंगे इस बार, ठीक है, पिछले बार की तरफ। तो सही से पूरी तैयारी बारह तारीख को है बिहार पहुंच जाइएगा, जहां है सेंटर वहां, या फिर पटना जरूर बारह को पहुंच जाइएगा, ताकि आप। और दूसरी बात बता दूं, ग्यारह बजे तक ही एंट्री है, बारह से एग्जाम है आपका, लेकिन बिल्कुल भी इस बुलावे में नहीं रहना है कि बारह बजे तक आप एंट्री ले सकते हैं एग्जाम हॉल में। स्पष्ट तौर पर बिहार सरकार ने इस चीज़ को, मतलब bpsc के द्वारा, आयोग के द्वारा बता दिया गया है कि ग्यारह बजे तक ही एग्जाम हॉल में एंट्री है। तो आप मान के ऐसे दिमाग में चलना कि आपका एग्जाम जो है ग्यारह बजे से है, दस बजे आप किसी भी हाल में सेंटर पे पहुंचे रहें, ठीक है। छोटी छोटी बातों पे ध्यान दीजिएगा, नहीं तो सारी तैयारी जो है वह बेकार चला जाएगा। तो इसी वादे के साथ कि 96 में ये करा दिया है, तीन चार टॉपिक आप लोग का और बच गया है, वो सारे टॉपिक भी मैं करा दूंगा, उतना में आपका काम बन जाएगा। तो अच्छे से तैयारी करते रहिए और फटाफट जिन लोगों ने sanskriti pcs चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you so much.